वीडियो बहुती ज्यादा वाइरल हो रहे है वह मैं आपको बताने वाला हूं जिसमें उन्होंने क्लियर किया है कि वह इनके वीडियो है या नहीं महीने पहले मेरे कॉलेज के एक सीमियर ने मुझसे नवता जुलता एक MMS वाइरल कर दिया जो मैं हूँ नहीं मैंने पुलीस कंप्लीन तक की है आप लोग को कोई अंदाजा नहीं है जब आप लोग मेरे सोशल हैंडल्स में आके कमेंट करते हूं मुझे कित तक खराब लगता है वुशु कमेंट्स पढ़ने में मैं बस यहीं बोलना चाहते हूं कि क्यों आप लोग मेरे पीछे पढ़े हो क्यों आप मेरे लाइप बरबात करना चाहते हूं मैंने काफी बार एक्स्प्रेंद किया है कि मैं वो नहीं हूं जब मैं वो हुँ ही तो मुझे इस चीज कितिवड़ी सब्स दीट का इंपल था मेरा इंपल नहीं है इस बोलड़की का ब्युटे नहीं है एब यूटी नहीं है असी तुम ही हो क्यों यह तुम ही हो अ चीज इतना जादर स्रप्लेट रहा हो गया इंग्यों तुटनों नह कि इस क्लिप को देखा तो आपको पता चली गया होगा इस क्लिप से कि गाइस उनकी वीडियो 100% परसेंट अगर आप उस वीडियो को देखकर इनकी फोटो से मैज भी कराएंगे तो लिटरिली गाइस वीडियो बिल्कुल फे की नजर आएगी तो गाइस हुआ कि जैसा कि नम मीडिया बहुत ही जादा वाइरल कर रहे हैं अंसे मैं कहना चाह 52 अंकी वीडियो को वाइरल करते जा रहे हैं और फॉस लॉंडब नम्रता परिजा के साथ सपोर्ट में खड़े हुए हैं आपको एक hashtag चलाया गया hashtag भी support नम्रता परिजा किसी भी लड़की को इस तरह से depressed करना काफी जदा वो depression में आपने उनकी clip में देखा ही होगा की काफी जदा वो depressed लग रही है और साथी साथ उन्होंने बाकी काफी सारे यूट्यूबर से जो उनके साथ support में खड़े हुए हैं क्योंकि वो उनकी fake वीडियो है गाइस एक पर real होता है तो चलता है किसी बारे में कुछ भी बोल सकते हो बट गाइस fake वीडियो फैला के किसी बारे गाइस फैलाई जा रही है जो कि अभी ये पाच पान अमरता परिजय का केस आया है जो कि बहुत ही ज्यादा बेकार है जिसमे की काफी बीटी खान के fake वीडियो फैलाईगी तो इस तरह से fake वीडियो फैलाना बहुत ही गलत है मुंबाई पुलिस ने तो इसके तरह साफ साफ कहते हैं कि आप जो फैक वीडियो पैलाईगा गाइस उसको जेल जाना ही पड़ेगा आपके पास जो भी वीडियो भेज रहा है उसे भी मना करो कि वह और कहीं मत भेजे और आम नम्रता परीज्यों को जिल से आपको मिलते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तता के लिए टाटा बाई बाई